Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. पहले हमने देखा था कि कैसे हम पेज ऑब्जेक्ट मॉडल को यूज़ कर सकते हैं। पेज ऑब्जेक्ट मॉडल को लिखने का तरीका क्या है, उसके एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है। पर अगर हमने कोई frameworks बनाने हो selenium में, अगर हम कोई frameworks बनाते हैं तो डिफरेंट अप्रोचेस यूज़ करते हैं हम लोग। तो लेट्स से मैं आपको अप्रोचेस के बारे में बताता हूँ। यहाँ पे हम आगे जाके इसको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले होती है लीनियर स्क्रिप्टिंग। इसका एडवांटेज ये है कि आपको ना इसमें ज़्यादा अच्छी प्रोग्रामिंग स्किल्स चाहिए, ना ही इसमें आपका ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज होती है। इसमें प्रॉब्लम्स ये है कि यहाँ पर जब आपका जो डेटा है वो आपका टेस्ट स्क्रिप्ट में होता है, तो अगर आपका टेस्ट डेटा चेंज हो रहा है तो आपको स्क्रिप्ट चेंज करनी पड़ रही है। उसके अलावा प्रॉब्लम्स ये है कि सेम कोड, रिपीटेड कोड बार बार लिखा जाता है। तो रिपीटेड कोड को हटाने के लिए मॉड्यूलर अप्रोच आई। तो मॉड्यूलर ड्रिवन फ्रेमवर्क या मॉड्यूल्स ड्रिवन फ्रेमवर्क, इसमें क्या है कि अगर आपके कोई भी मान लो एक चंक ऑफ कोड है जो रेपिटेटिवली यूज हो रहा है, उसको हम एक पर्टिकुलर मेथड में रैप अप करके उसको मेथड को कॉल करेंगे, ना कि उस कोड को बार बार लिखेंगे। लेकिन इस केस में सेम प्रॉब्लम है, टेस्ट डेटा जो है वो हमारा हार्ड कोडेड है अभी भी। तो उसके लिए हमने लिया डेटा ड्रिवन फ्रेमवर्क। यहाँ पर हमारा डेटा एक सोर्स से उठा आ रहा है, जैसे हमने सीक्वल सोर्स डिस्कस किया, कोई भी डेटा सोर्स है जैसे एक्सेल में हमने डिस्कस किया। इसके अलावा अब आप देखेंगे कि एक जो है वो है कीवर्ड ड्रिवन फ्रेमवर्क। इसमें अगर आप एक कीवर्ड देते हैं तो उस कीवर्ड के बेसिस पे एक्शन परफॉर्म होता है। फॉर एग्जांपल, हम जब कोई भी ब्राउजर ओपन कर रहे थे तो उस केस में हमने क्या किया कि क्रोम, फायरफॉक्स, आई फैंटम या फिर एंड्रॉयड, अगर आईफोन ये सब करना है आपने, आईओएस पे करना है, तो उस केसेस में अगर आप मान लो कि एक कीवर्ड प्रोवाइड करते हो एज अ डेटा और उसको कहते हो कि ये कीवर्ड है, इसके बेसिस पे एक्शन परफॉर्म करो, तो वो एक्शन उस कीवर्ड के बेसिस पे होगा। उसके अलावा होता है हाइब्रिड।
अब जब हम जो हमने ऊपर frameworks डिस्कस किए, इनको हम एक तरीके से मेनली डेटा और कीवर्ड ड्रिवन और मॉड्यूल को हम बनाते ही हैं, इन सबको जब हम कंबाइन कर देते हैं तो ये हाइब्रिड फ्रेमवर्क हो जाता है। इसमें यह है कि हम सबकी एडवांटेजेस को लेके डिफरेंट उनकी डिसएडवांटेजेस को ओवरकम करते हैं, पर इसमें जो एफर्ट है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो इसलिए अगर आपका कोई छोटी टेस्ट स्क्रिप्ट है, छोटा फ्रेमवर्क है, तो उसके लिए हाइब्रिड फ्रेमवर्क कभी नहीं बनाना चाहिए। अगर आप लॉन्ग टर्म लार्ज स्केल पे डेटा है और आपको एक्चुअल में नीड है इसकी, तभी हाइब्रिड फ्रेमवर्क बनाना चाहिए, क्योंकि इसकी कॉस्ट और इसके टाइम कंजप्शन बहुत ज़्यादा है। इसके आगे आएगा लाइब्रेरी आर्किटेक्चर। ये सिमिलर है डेटा ड्रिवन फ्रेमवर्क के, सॉरी मॉड्यूल ड्रिवन फ्रेमवर्क के, बट इसमें प्रॉब्लम ये है कि जो हमारा मॉड्यूल्स है उन मॉड्यूल्स को हमने टेस्ट स्क्रिप्ट्स के बेच, बेसिस पे डिफरेंशिएट किया था, वहाँ पर उसे ऐसे चेंज किया था, लेकिन यहाँ पर लाइब्रेरी के केसेस में उसको टेस्ट स्क्रिप्ट्स ना बना के एक डिफरेंट मेथड्स बनाते हैं। इसको हम अच्छे से डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद आता है, ये है हमारा बिहेवियर ड्रिवन फ्रेमवर्क। इसके लिए हम बिहेवियर ड्रिवन फ्रेमवर्क में क्या होता है कि आप जब भी कोई भी बिहेवियर है, फॉर एग्जांपल आपका एक टेस्ट फाइल है, लेट्स से मैं यही लिख देता हूँ। मान लो आपको कोई एक्शन परफॉर्म करवाना है, लेट्स से आपको एक एनईएफटी करवानी है। NEFT is like performing online fund transfer. तो हम उसको क्या करेंगे कि ये कहेंगे कि आप पहले अपना अकाउंट बैलेंस चेक कीजिए, मतलब आपका बिहेवियर कैसा होना चाहिए कि आपका अकाउंट बैलेंस होना चाहिए, उसके बाद आपका उसमें अकाउंट में एनईएफटी या आईएमपीएस इनेबल्ड होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद आप कहेंगे कि इसके बाद आप जब आपका आप सबमिट करें, मतलब फंड ट्रांसफ़र इनिशिएट करें, और उसके बाद आप क्या करेंगे कि जब आपके ट्रांसफ़र हो जाए लेट्स से, तो ट्रांसफ़र अमाउंट हो जाना चाहिए बाद में, ऐसा कुछ होना चाहिए। तो इसको आप डिफरेंट तरीके से आ, लेंगे, जैसे गिवन, गिवन में क्या है आपका account balance and NEFT IMPS enabled, when amount transferred, amount transfer done, then transfer amount should be available in second account. So something like that, एक हाई लेवल एग्जांपल है। तो ऐसे करके आप इसके बेसिस पे आप काम करवाते हैं। तो ऐसे आप selenium के बेसिस पे आप कहेंगे कि अगर मैंने कुछ भी दिया है, जैसे क्रोम दिया है, ये ब्राउज़र दिया है, तो जब भी मैं इनिशिएट करूं, इनिशियलाइज करूं किसी ड्राइवर ऑब्जेक्ट को, तो मेरा क्रोम ब्राउज़र खुले, समथिंग लाइक दैट। आप जो भी करवा सकते हैं, कोई भी आपने टेस्ट केसेस करवाने। इसमें हम सिर्फ selenium नहीं, अ, अलग फ्रेमवर्क जैसे कुकम्बर जैसे फ्रेमवर्क को यूज़ करके साथ में selenium को इंटीग्रेट करते हैं और फिर इसे यूज़ करते हैं। अगला है हमारा पेज ऑब्जेक्ट मॉडल, जिसको हमने अभी डिस्कस कर ही लिया है। तो ये एक फ्रेमवर्क है अपने आप में selenium का ही, इसमें हम कुछ अलग अप्रोच नहीं लगाते हैं जो ऊपर में थोड़ा डिफरेंट है इनसे, क्योंकि इसमें आप बता रहे हैं कि आप कैसे ऑब्जेक्ट्स को डिफाइन करेंगे, आप कैसे सॉरी वेब एलिमेंट्स को डिफाइन करेंगे, आप कैसे अपने पेजेस को यूज करके स्क्रिप्ट्स लिखेंगे और कैसे उसकी रीयूजेबिलिटी बढ़ाएंगे। उसके एडवांटेज डिसएडवांटेजेस इनसे काफ़ी अलग है। आप पेज ऑब्जेक्ट मॉडल में चाहे आप डेटा ड्रिवन या कीवर्ड ड्रिवन या उसी में ही आप हाइब्रिड फ्रेमवर्क के साथ पेज ऑब्जेक्ट मॉडल को इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये लीनियर स्क्रिप्ट्स में है और मॉड्यूल्स जैसे आप बनाते ही हैं या लीनियर स्क्रिप्ट्स बनाते हैं, तो वो आपका साथ में आपको समझ में आ ही जाता है। और आपको अगर टेस्ट डेटा इसमें हार्ड कोडेड रखना है तो आप हार्ड कोडेड भी रखते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, आगे हम डिस्कस करेंगे इन सब frameworks को डिटेल में। Thank you.